की अब ज्यादातर चर्चाएं चुनाव केंद्रित रहने वाली हैं और जब चुनाव की बात होती है तो दो गठबंधन आमने सामने दिखाई दे रहे हैं। एनडीए मुकम्मल तौर पर एक गठबंधन के तौर पर सामने खड़ा हुआ है। India is a process in making. गठबंधन की शक्ल अभी पूरी नहीं हो पाई है, अभी आधी अधूरी है। और कांग्रेस जो धुरी है इस गठबंधन की, आज कांग्रेस की राज्य इकाइयों की बैठक हुई आला कमान के साथ। पेंच जो सबसे बड़ा पेंच है, सीटों का बंटवारा, कौन कितना झुकने को तैयार है, कौन कितनी दरियादिली दिखाएगा, कौन कितना गठबंधन धर्म निभाने को तैयार है। खबर यह आ रही है कि 20 जनवरी तक सीटों का बंटवारा हो जाएगा। अभी 20 जनवरी में 16 दिन बाकी है और यह लंबा वक्त हो जाता है। लेकिन आज जो बैठक हुई, उस बैठक के बाद जो खबर सामने आई है उसमें दरार की जो खबरें, जो अटकलें, हम दरार शब्द तमाम न्यूज चैनल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, दरार की खबरें फिर से सामने आती दिखाई दी है। लेकिन क्या यह हकीकत है या महज फसाना, यह भी मैं आपको समझाने वाला हूं। पंजाब में आम आदमी पार्टी के साथ कांग्रेस कोई गठबंधन नहीं करेगी, ऐसा राज्य इकाई ने कहा है कि भाई तेरह की तेरह सीटें हम लड़ेंगे। पिछली बार तेरह हम लड़े थे, आठ सीटें हमने जीती थी, जीत हासिल की थी आठ सीटों पर, हम क्यों जाने दें? आम आदमी पार्टी तो कहीं खड़ी हुई दिखाई नहीं दी थी लोकसभा चुनाव में, बाद में चाहे उनकी सरकार बन गई हो। अब वहां के जो बड़े नेता हैं, अमरिंदर सिंह राजा अध्यक्ष हैं पंजाब कांग्रेस के, वो कह रहे हैं कि हमने तो एआईसीसी को बोल दिया कि तेरह सीटें, एआईसीसी ने बल्कि हमें बोल दिया कि तेरह सीटों पर लड़ो, बंटवारे पर कोई चर्चा नहीं हुई और लड़ने की रणनीति पर आगे भी हम बातचीत करते रहेंगे। अब ऐसा लगता है कि भाई अगर पंजाब में नहीं जुड़ेंगे साथ आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, जो सीधा विश्लेषण जहन में आता है, दिमाग में आता है, तो ये दिल्ली में कैसे जुड़ पाएंगे? जबकि दिल्ली में खबर यह आ रही है कि अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी की सीधी बातचीत हुई है। तीन चार का, तीन कांग्रेस चार आम आदमी पार्टी का फॉर्मूला लगभग तैयार है।
तो अगर दिल्ली में वो साथ मिलकर लड़ने को तैयार हैं और पंजाब में अलग अलग लड़ेंगे, इसे दरार माना जाए क्या? यह हकीकत है या फसाना है? आज चर्चा करेंगे इस पर, इस पहलू पर भी। दूसरा, केरला की बात करते हैं। केरला में वाम खेमा कह रहा है कि वायनाड से ना लड़े राहुल गांधी। राहुल गांधी पिछली दफा अमेठी और वायनाड दोनों जगह से लड़े थे, अमेठी में हार का सामना करना पड़ा। वायनाड से ना लड़े होते तो सांसद भी ना बन पाते। तो वो वायनाड कैसे छोड़ देंगे? और 20 सीटें हैं केरल में, वहां पर कांग्रेस ने 15 सीटों पर जीत दर्ज की थी और वहां पर सीधी टक्कर वाम खेमे और कांग्रेस के बीच है। बीजेपी संगठन बहुत पुराना है, लेकिन राजनीतिक ताकत के तौर पर देखा जाए तो वो ना के बराबर है। तो ये दोनों साथ वहां लड़ लेंगे तो बीजेपी को तो फायदा होगा। इन दोनों से अलग अलग, कोई सीपीआई सीपीएम से नाराज है, कोई कांग्रेस से नाराज है, वो बीजेपी के पास चला जाएगा। तो ये दरअसल क्या एक स्मार्ट पॉलिटिकल मूव हो रही है? दरार के नाम पर, तकरार के नाम पर, नूरा कुश्ती भी है, ब्रिंकमैनशिप भी है, बहुत संज्ञाओं से पूरे राजनीतिक सिनारियो को, इस सूरत हाल को नवाजा जा सकता है। और तीसरी कड़ी जो इसमें जुड़ती है वो है पश्चिम बंगाल की। अब पश्चिम बंगाल में mamata banerjee पोल पोजीशन पर है, सबसे ज्यादा सीटें लोकसभा की पिछली बार भी जीती थी, कांग्रेस दो सीटें जीत पाई थी, बीजेपी 18 सीटें लेने में कामयाब हो गई थी। अब ममता कह रही है कि हम तो दो सीट देंगे। तो अधीर रंजन चौधरी वो क्या कहते हैं, ममता जी से कौन सीट मांग रहा है, कौन भीख मांगने गया है? शब्दों पर गौर कीजिएगा। हम अपने दम पर चुनाव लड़ सकते हैं, ममता जी मोदी जी की सेवा में लगी हुई है। तो भाई इनकी तो बात नहीं बन पाएगी। प्रथम दृष्टया जो कहते हैं ना, पहली नजर में ऐसा ही प्रतीत होता है, पर ऐसा ही है क्या? या अंदर खाने mamata banerjee वो दो से चार सीट कांग्रेस मांग रही है, दो देने को तैयार हैं, दो पर वो लड़े चार पांच छह जगह, कांग्रेस अपने उम्मीदवार खड़ा कर दे, फ्रेंडली फाइट ही हो जाए, तो उसमें क्या वोटों के बंटवारे की गुंजाइश स्ट्रोक आशंका कम हो जाती है? साथ जुड़ जाएंगे तो बहुत से लोग बीजेपी चले जाएंगे, वाम वाम करने वाले भी राम राम करते पाए गए हैं बड़ी तादाद में। यह पश्चिम बंगाल की बड़ी एक दिलचस्प राजनीतिक कहानी है इसमें।
यह तो एक पक्ष हो गया कि फसाना है, पर हकीकत भी है क्या? क्षेत्रीय दल अपनी ताकत का एहसास करवा रहे हैं और कांग्रेस को बता रहे हैं कि हमारे आगे झुकना होगा राज्यों में, जहां आपकी सीधी टक्कर है बीजेपी से 190 के करीब सीटें हैं, वहां पर लड़िए, पर जहां दबदबा हमारा है, चीजें हमारे काबू में हैं, तो जो हम कहेंगे वही सही। और इसी की कड़ी jdu जोड़ती दिखाई दे रही है। अभी संयोजक बने ना बने, तीन दिन से खबरों में छाए हुए हैं nitish kumar, लेकिन अब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए हैं। और पहले तो सीतामढ़ी से देवेश चंद्र ठाकुर का नाम उन्होंने अनाउंस कर दिया, एक तरफा यूनिलैटरल डिसीजन, इसमें इंडिया की कोई सहमति नहीं ली गई। तो जानकारों ने कहा कि नहीं, वो सुनील कुमार पिंटू बागी हो गए हैं तो यह करना जरूरी हो गया था। लेकिन अब इस कड़ी में दो सीटें और जुड़ गई हैं। संजय झा बहुत करीबी हैं nitish kumar के, इंडिया गठबंधन की जितनी बैठकें होती हैं संजय साथ दिखाई देते हैं nitish kumar के। दरभंगा से उनके नाम का ऐलान कर दिया गया है। और जिन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी से हटाया गया, ललन सिंह, अब उन्हें मुंगेर जो उनकी भी सीट है वहां से लोकसभा उम्मीदवार की घोषणा कर दी गई है। और to rub salt in the wounds, जख्मों पर क्या नमक भी लगा रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश में जो किरण रिजिजू जहां से लोकसभा चुनाव जीत कर आए हैं, अरुणाचल प्रदेश पश्चिम, और कांग्रेस दूसरे नंबर पर थी, वहां पर रुचि तंगुक के नाम का ऐलान कर दिया है jdu ने। तो बात तो ये चल रही थी जो जीते थे और जो दूसरे नंबर पर रहे उस हिसाब से सीटों का बंटवारा होगा, लेकिन यहां पर यह पेंच भी आ रहा है क्या, या आईना भी दिखाया जा रहा है, या अपनी ताकत का एहसास करवा रहे हैं क्षेत्रीय दल। तो पूरी तस्वीर क्या उभर कर आती है, अभी वो पूरी तरह से साफ नहीं है। और इस बीच आज जो बैठक हुई उसके बाद कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge माइक्रो मैनेजमेंट की भी बात करते सुनाई दिए कि हमें माइक्रो मैनेज करना होगा, माइग्रेंट्स के घर जाना होगा, एससी एसटी ओबीसी, दलित, आदिवासी, पिछड़े और जो अल्पसंख्यक हैं उन पर खास ध्यान देना होगा, उनके वोट कटने ना पाएं।
तो ये कांग्रेस का प्लान है क्या? SC, ST, OBC, इन पर खास ध्यान, यही है क्या प्लान? पर इन पर ध्यान तो बीजेपी कई सालों से देती आ रही है। तीन महीने पहले चुनाव से यकायक ध्यान देने से नैया पार लग जाएगी क्या? ये ऐसे ही कुछ सवाल हैं जिन पर आज मैं विशुद्ध राजनीतिक चर्चा करने वाला हूं। ऐसे में आज का सीधा सवाल, कांग्रेस का प्लान, एससी, एसटी, ओबीसी पर खास ध्यान और इंडिया में दरार का तराना बहुत दिनों से बजा रहे हैं हम, ये हकीकत है या फसाना? चर्चा में मेरे साथ कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अभय दुबे, आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता जैस्मीन शाह, तौसीफ खान समर्थक हैं तृणमूल कांग्रेस के, संगीत रागी संघ विचारक हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, और पंकज शर्मा राजनीतिक विश्लेषक हैं, लंबे समय तक कांग्रेस से भी जुड़े रहे। तो आज संगीत चर्चा आपसे शुरू करता हूं। ये गठबंधन नहीं हो पाएगा, इनकी तो दरारें इतनी हैं, इनमें पेंच इतने हैं, ये कहीं हकीकत कम फसाना ज्यादा तो नहीं हो रहा, या फसाना कम हकीकत ज्यादा, किस तरह से आंकते हैं?
संदीप, ये दरअसल आप देखेंगे कि ये उनकी मजबूरी है आपस में लड़ जाना। आप जो आप तेईस सीटें ऐसी थीं जो राष्ट्रीय कांग्रेस को केरल और पंजाब से आई थीं।
हम्म।
आपने अभी उसका जिक्र भी किया, पंद्रह सीटें और आठ सीटें, तेईस सीटें, यानी कि बावन सीटों में से तेईस सीटों पर यदि कांग्रेस समझौता करती है तो आप सोच लीजिए कि विपक्षियों की यानी कि सीपीएम की और आम आदमी पार्टी की ये चाल ये होगी कि कांग्रेस पार्टी को पंजाब में भी समेट दे और केरल में भी समेट दें।
हाँ, और आठ सीटें।
यदि वहां से कांग्रेस पार्टी यदि कम सीटों पर जीतती है तो आप समझ जाइए कि कांग्रेस सीटें बढ़ा कहां से पाएगी। उसको लड़ना पड़ेगा, कर्नाटक में ज़्यादा सीटें जीतनी पड़ेगी, तेलंगाना में जीतनी पड़ेगी। जो अभी उत्तर भारत के अंदर जो अभी दिख रहा है उसमें तो मुझे नहीं लग रहा है कि कांग्रेस पार्टी कहीं से भी सीटों को गेन करते हुए नजर आ रही है।
नहीं, गठबंधन में होने का मतलब ये कहां लिखा हुआ है कि नहीं साथ साथ ही लड़ना होगा, अलग अलग भी लड़ सकते हैं।
नहीं, देखो, देखिए संदीप, ये राजनीतिक सच्चाई ये है कि सीपीएम ने, सीपीएम के नेताओं ने बहुत साफ-साफ कहा है कि हम तृणमूल कांग्रेस के साथ वहां पर चुनाव नहीं लड़ेंगे।
हम्म
यानी कि जो गठबंधन है वो क्या mamata banerjee और कांग्रेस के पार्ट, कांग्रेस के साथ होने वाली है पश्चिम बंगाल में? तीनों साथ तो नहीं आ रहे हैं, ये तो बहुत निश्चित है।
हम्म
तृणमूल कांग्रेस दो सीटों से ज़्यादा, तीन सीटों से ज़्यादा कांग्रेस पार्टी को आज के दिन में देने के लिए तैयार नहीं है।
उतनी देगी, बाकी में कर लो जी फ्रेंडली फाइट, आपको खड़े करने कर लो।
बिल्कुल ठीक है, लेकिन तृणमूल कांग्रेस
हाँ, ये ये क्या एक स्मार्ट पॉलिटिकल मूव भी हो रही है जिसे क्या हम नजरअंदाज कर रहे हैं?
नहीं, मुझे मुझे लगता है कि mamata banerjee की नज़र सिर्फ यहीं तक नहीं है।
मेरा सवाल बिल्कुल सीधा है।
mamata banerjee ने जो ये बात कही थी कि कांग्रेस पार्टी से जो प्रधान, जो संयोजक की भूमिका होनी चाहिए वो mallikarjun kharge की होनी चाहिए, तो एक प्रधानमंत्री का दावेदार mallikarjun kharge को होनी चाहिए, अरविंद केजरीवाल और mamata banerjee का भी था।
वो अरविंद केजरीवाल ने कहा। हाँ नहीं, ममता ने संयोजक की बात कही।
ठीक है, तो ये कोई अनायास नहीं है, ये जानबूझ करके उनके राजनीति का हिस्सा है ताकि कांग्रेस के गांधी परिवार को इससे किनारे लाया जाए।
हाँ नहीं नहीं, इसमें जो मैं सवाल आपसे, क्योंकि आप एक राजनीतिक विश्लेषक भी हैं, संगीत, सवाल मैं ये पूछ रहा हूं भाई, कांग्रेस और लेफ्ट केरल में साथ साथ क्यों लड़े? तब तो रास्ता दे देंगे बीजेपी को। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी, कांग्रेस का नेता कैसे समझाएगा अपने कार्यकर्ताओं को कि इस सीट पर आम आदमी पार्टी को वोट दे दो जो हमारा दुश्मन नंबर वन था विधानसभा में, जिसने हमें उन्नीस सीटों पर समेट दिया।
मैं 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 यही जानना चाहता हूं कि क्या आज के दिन में कांग्रेस पार्टी आठ सीटों पर लड़ने के लिए तैयार हो जाएगी पंजाब के अंदर?
वो तो कह रहे हैं तेरह पर लड़ेंगे,
तेरह पर लड़ेंगे, यानी क्या आज के दिनों में, आज के दिनों में आम आदमी पार्टी इतनी सीटें देने के लिए तैयार है पंजाब में? मुझे लगता है कि राजनीतिक जमीन जिसे छीन करके आम आदमी पार्टी खड़ी हुई है, वो कभी नहीं चाहे, वो कभी नहीं।
तो दोनों तेरह तेरह पर लड़े, दोनों तेरह तेरह पर लड़े, उसमें शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी की संभावनाएं कम हो जाती हैं क्या?
देखो छब्बीस सीटें हैं, आपको क्या लगता है कि पंजाब के अंदर जो है वो आधे आधे पर बंटवारा पर मान लेंगे?
<laughs>
मुझे ऐसा नहीं लगता है। राजनीतिक तौर पर देखो, देखिए बहुत साफ साफ है कि
मुकम्मल गठबंधन नहीं है, पर गठबंधन के नाम पर कहीं पर एक साथ और कहीं पर आर पार की लड़ाई भी होगी,
देखिए सिर्फ आर पार की नहीं लड़ाई होगी। कोई भी पार्टी, कोई भी क्षेत्रीय दल जिसने कांग्रेस से जमीन छीन करके अपनी वजूद बनाई, दरार, दरार तो रहना ही था, दरार तो है ही।
तो ये दरार की संकेत हैं। हाँ।
इकट्ठा इसलिए हैं क्योंकि उनको लगता है कि यदि हम इकट्ठा नहीं रहते हैं तो हमारे राज,
नहीं, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दिल्ली में साथ लड़े और पंजाब में अलग-अलग लड़े,
देखिए ये, ये जरा अभी देखते जाइए, ये दोनों साथ आते हैं भी या नहीं आते हैं, ये अभी ये देखना है होता है क्या।
तो अभी आगे आगे देखिए होता है क्या। ठीक है, अभय दुबे,
नौ, नौ ऐसे स्टेट हैं जहां पर कांग्रेस के साथ वो चाहेंगे कि वो आए।
हाँ हाँ, वो हमने उस पर कार्यक्रम भी किया है नौ स्टेट्स का। अभय दुबे, ये दरार है भाई पंजाब में आपकी स्टेट इकाई कह रही है हम तो तेरह की तेरह सीटों पर लड़ेंगे, एआईसीसी ने हमें कह भी दिया है। केरल में आप बीसों की बीस सीटें लड़ेंगे, वायनाड छोड़ने को राहुल गांधी तैयार नहीं। ये दरार के साफ संकेत दिखाई दे रहे हैं या ये कोई राजनीतिक रणनीति अख्तियार की जा रही है?
संदीप चौधरी जी, इंडिया गठबंधन दल जो बना है वो दरार नहीं, एक करार के तहत बना है। मैं संगीत रागी जी को सुन रहा था, भारतीय जनता पार्टी के प्रति झुकाव वाले राजनीतिक विश्लेषक हैं, तो उनका विश्लेषण को थोड़ा सा उनको आत्ममंथन करना चाहिए कि हम जो सारे इंडिया गठबंधन के दल हैं, स्वाभाविक के प्रांतों में हम लोगों की प्रतिस्पर्धा है, जहां भारतीय जनता पार्टी का अस्तित्व आज के समय में नहीं है, वहां आंतरिक प्रतिस्पर्धा है, वो तो दिखेगी ही दिखेगी। लेकिन ना mamata banerjee ने ना अरविंद केजरीवाल जी ने मोदी परिवार का नाम लिया। उन्होंने अगर खड़गे जी को संयोजक या खड़गे जी को प्रधानमंत्री कहा तो उसके संकेत साफ थे कि भारतीय जनता पार्टी के वो खिलाफ हैं। एक बात हमको साफ समझनी चाहिए कि 18 प्रांतों में आज भी कांग्रेस पार्टी के सांसद हैं और 25 प्रांतों में भारतीय जनता पार्टी के हैं, और जितने क्षेत्रीय दल इंडिया गठबंधन दल के हैं, स्वाभाविक रूप से वो अपने अपने एक एक प्रांतों में उनका एग्जिस्टेंस है, तो वहां पर आपको सरफेस पर ही उनका।
ये गणित, इस गणित को छोड़िए अब है ये ये गणित नहीं, मैं सीधा सवाल पूछ रहा हूं, कहीं पर दोस्ती, कहीं पर अब्बा, कहीं पर कुट्टी, ये दरार की घुट्टी सामने पेश की जा रही है या राजनीतिक रणनीति है? सवाल सीधा है मेरा।
संदीप चौधरी जी, पहली बात तो अभी साढ़े छह बजे, साढ़े छह सात बजे के लगभग जो पांचों हमारे इस कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदस्य हैं, मुकुल वासनिक जी, अशोक गहलोत जी, भूपेश बघेल जी, सलमान खुर्शीद और मोहन प्रकाश जी, उन्होंने विस्तृत रिपोर्ट अध्यक्ष जी को सौंपी है।
हम्म मोहन प्रकाश, हाँ।
उस उस हाँ मोहन प्रकाश जी, उस उस रिपोर्ट के आधार पर हम कोशिश करेंगे कि अधिकतर प्रांतों में अच्छा तालमेल, सीट शेयरिंग हमारी हो। लेकिन 2004 को भी याद करिए, अभी आप लेफ्ट फ्रंट की जो बात कर रहे थे केरला की, तो जब 2004 में भी समझौता हमारा हुआ था तो वो त्रिपुरा में, वेस्ट बंगाल में, केरला में उनकी सरकार थी, लेकिन वहां गठबंधन नहीं किया। उन्होंने हमसे आंध्र प्रदेश में गठबंधन किया था। समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी का हमसे पहले गठबंधन नहीं हुआ था उत्तर प्रदेश में। लेकिन कुछ पोस्टपोल अलायंस होंगे, कुछ स्ट्रेटेजिक अलायंस होंगे, जिसकी बात आप कर रहे थे कि जहां जीत की संभावना होगी, हो सकता है कि वहां दोनों लोग।
तो यही आम आदमी पार्टी के साथ आप करने वाले हैं। पंजाब में आप तेरह तेरह सीटें अलग अलग लड़ेंगे और दिल्ली में गठबंधन कर लेंगे, क्या ये होने वाला है?
देखिए देखिए, उसमें भारतीय जनता पार्टी को दोनों ही जगह पर लाभ नहीं है। अगर ये स्ट्रेटेजिकली ये निर्णय लेना भी पड़ता है, अभी तो पांचों सदस्यों की कमेटी क्या निर्णय लेगी वो अधिकृत बयान पार्टी जारी करेगी, आज मैं उस पर टिप्पणी नहीं कर सकता, लेकिन उसमें भारतीय जनता पार्टी का फायदा होते हुए तो दिखाई आपको देता नहीं है। दिल्ली में स्वाभाविक रूप से जब आम आदमी पार्टी जीत कर आई थी तो भी उनका लोकसभा में वोट परसेंटेज 18 था और कांग्रेस पार्टी का 21 था, तो वहां पर पॉसिबिलिटी है। अगर पंजाब में नहीं होता है, स्थानीय इकाइयां नहीं, वैसे तो सारी स्थानीय इकाइयों से बात हो गई, जो पांचों कोऑर्डिनेशन कमेटी के लोग हैं उनकी प्रत्येक प्रांतों की प्रांतीय इकाइयों से चर्चा हो गई है और जो भी रिपोर्ट सबमिट होगी सामूहिक निर्णय लिया जाएगा। और इसीलिए बौखलाहट में भारतीय जनता पार्टी, आप देखें ना, जब उनको सत्ता की चिंता सताती है तो ईडी बाहर आ जाती है, जब जब ईडी बाहर आए तो समझ लीजिएगा कि गठबंधन के दलों से उनको तकलीफ भारतीय जनता पार्टी।
नहीं, इसमें राज्य इकाइयों की बात सुनी जाएगी या जिसके साथ आप गठबंधन करेंगे। भाई आम आदमी पार्टी से बात हुई आपकी कि दिल्ली में गठबंधन कर लेते हैं, पंजाब में अलग अलग लड़ेंगे, ये सोच समझकर कदम ताल की जा रही है या ये कांग्रेस की आपकी खुद की विशुद्ध अपनी रणनीति है?
देखिए ये ये नहीं नहीं नहीं, देखिए जब सामूहिकता से निर्णय होंगे तो सब सामूहिकता से होंगे, सारे राजनीतिक दलों के होंगे। इसलिए स्थानीय इकाइयां जो बयान देती है उसका फर्क राष्ट्रीय गठबंधन पर नहीं पड़ने वाला है, ये भी बात साफ हो जानी चाहिए। जो निर्णय होगा वो इंडिया गठबंधन के दल सामूहिकता के साथ लेंगे। हाँ, स्वाभाविक है जहां प्रतिस्पर्धा उनकी है प्रांतीय स्तर पर।
एआईसीसी ने अमरिंदर सिंह राजा वॉरिंग कह रहे हैं कि एआईसीसी ने हमें कह दिया है कि तेरह सीटों की तैयारी करो पंजाब में।
देखिए मैंने कहा ना आपको कि रा, राज्यों की इकाइयां अपना वक्तव्य देगी, लेकिन जो निर्णय होगा वो ये कोऑर्डिनेशन कमेटी के जो पांच लोग हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जो निर्णय लेंगे इंडिया गठबंधन दलों के साथ, वही निर्णय फाइनल होगा।
ठीक है जैस्मिन शाह, एक मिनट एक मिनट, पहले पंजाब से निपट लेते हैं।
इसलिए उसको आज अंतिम वक्तव्य मान लिया जाए पंजाब के संदर्भ में, ये भी ठीक नहीं है।
एक मिनट जैस्मिन शाह, पंजाब में अलग अलग, दिल्ली में साथ साथ,
संदीप जी, पहले तो मैं ये बता दूं कि मुझे खुशी हो रही कि आज देश भर में जितनी उत्तेजना और जितनी चर्चा है लोकसभा चुनाव को लेके, वो केवल इंडिया गठबंधन को लेके है। कोई आज एनडीए या बीजेपी से नहीं पूछ रहा है कि आप अपने 40 अलायंस पार्टनर्स के बीच में क्या डिस्कशंस कर रहे हो, किसको कितनी सीट मिलेगी।
वहां कोई खटपट दिख ही नहीं रही, कोई पेंच दिख नहीं रहे, क्या पूछे जहां खटपट नहीं, पेंच नहीं, दरार नहीं।
और इसके पीछे ये एक ही कारण है कि यहाँ पे नहीं, मैं बता संदीप जी, मैं संदीप जी मेरा उत्तर सुन लीजिए और आप भी हंसेंगे, आप भी हंसेंगे।
हाँ हाँ,
यहाँ पे खट, ये खटपट नहीं है। ये जब देखिए दो पार्टी और या 26 पार्टियां एज इक्वल्स जब मिलती हैं तो डिस्कशंस होते हैं, डिबेट होते हैं। लेकिन जहां पे एनडीए और उनके पार्टनर्स मिलते हैं, मैं एग्जांपल दे दूं, अगर मोदी जी अजित पवार और छगन भुजबल से क्या वो नेगोशिएशन करेंगे? वो नेगोशिएशन नहीं करेंगे। वो कहेंगे कि एक सीट लो, दो सीट लो, चुप रहो, नहीं तो ईडी सीबीआई तुम्हारे घर भेज दूंगा।
इसलिए आपको कोई खटपट नहीं पता चल रही है। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये जो डिस्कशंस और डिबेट्स हो रहे हैं ये हेल्दी डिस्कशंस हैं, इनको हो जाने दीजिए। क्या आज ये कहना संभव नहीं है कि पंजाब में क्या फॉर्मूला होगा, दिल्ली में क्या फॉर्मूला होगा, लेकिन आम आदमी पार्टी की हमेशा ये एक सोच रही है कि हमें अपने आपसी हित से ऊपर उठकर देश को बचाने के लिए जिस भी सीट से जो भी पार्टी जिसका संगठन मजबूत है, जिसका अच्छा नेता या चेहरा है, उसे लड़ना चाहिए।
अच्छा जैस्मिन,
हमें एक सीट कहीं कम मिल जाए, एक सीट कहीं ज्यादा मिल जाए, हमें इसकी कोई चिंता नहीं है।
अच्छा एक चीज बताइए, ये मेरी ये मेरी जानकारी है, हाँ
और यही हम कह रहे हैं कि इसी फॉर्मूला के तहत मुझे पूरा यकीन है कि INDIA Alliance के डिस्कशंस खत्म होंगे।
मेरी जानकारी है, ये बताइएगा गलत है कि नहीं। अरविंद केजरीवाल राहुल गांधी की बातचीत हुई तीन दिन पहले और अरविंद केजरीवाल दिल्ली को लेकर, मैं इसीलिए अभी पंजाब पर भी आऊंगा, दिल्ली को लेकर अरविंद केजरीवाल यहां तक तैयार हैं कि कांग्रेस को ऐसा लगता है सातों वही जीत सकती है, दूसरे नंबर पर आई थी तो आप लड़ लीजिए। अभी तक पलटकर कोई जवाब नहीं आया है। तो दिल्ली पर गठबंधन को उसका खाका फॉर्म अप हो गया है कि नहीं?
संदीप जी, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आपसे तेज इस मैटर में ना मैं हूँ ना देश का और कोई पत्रकार है। अगर इन दो बड़े नेताओं के बीच में फ़ोन कॉल हो गई तो मुझे इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन मैं ये ज़रूर कह दूं कि हाँ, इंडिया गठबंधन के सारे पार्टनर्स के बीच में गंभीर चर्चाएं हो रही है, हर स्टेट को और हर सीट का समीकरण किया जा रहा है। और मैं यकीन दिलाता हूं देश भर के जितने भी व्यूअर्स आज ट्यून्ड इन हैं कि चंद ही दिनों में जो खाका बनकर आएगा ये भाजपा को और नरेंद्र मोदी जी की तानाशाही सरकार बनाने का एक सबसे मजबूत कदम देश आगे रखने वाला है।
पंजाब में हो या ना हो, दिल्ली में गठबंधन जरूर होगा कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का।
नहीं, ऐसी बात नहीं है ना, ऐसी बात नहीं है। हम नहीं कह रहे हैं कि पंजाब में नहीं होगा या यहाँ पे नहीं होगा।
दिल्ली में होगा मतलब।
निश्चित तौर पे पंजाब में कांग्रेस भी एक इम्पोर्ट एक पार्ट नहीं नहीं कांग्रेस कांग्रेस की मौजूदगी है पंजाब में, कांग्रेस की मौजूदगी मौजूदगी है दिल्ली में। उसी तौर पे आम आदमी पार्टी की मौजूदगी गुजरात में है। हमने चौदह प्रतिशत वोट शेयर हमें वहां पे भी मिला था, तभी हम नेशनल पार्टी बने थे। गोवा में भी हमारे दो एमएलए हैं। तो जहां जहां जिस जिस पार्टी का दबदबा है उसको ये जो भी समीकरण होगा, कैलकुलेशन होगा, उसमें फैक्टर इन किया जाएगा। लेकिन मैं वापस कह दूं कि इसमें हमें एक सीट में कम मिल जाए, चार सीट कम मिल जाए, उससे हमें कतई परहेज नहीं है। हमें देश के बारे में सोचना या आपसी हित के बारे में हमें, मेरे ख्याल से सारी पार्टियां इससे ऊपर उठकर बात कर रही है, हमें इसका स्वागत करना चाहिए।
ये सीटों के बंटवारे से तो जुड़ा नहीं हुआ है ये। ईडी ईडी की जो सक्रियता है वो तीसरा समन तो इग्नोर कर दिया अरविंद केजरीवाल ने। ईडी की सक्रियता सीटों के बंटवारे से तो नहीं जुड़ी हुई कहीं कि गठबंधन मत कर लेना कांग्रेस के साथ।
बिल्कुल, आप आपने बहुत अहम सवाल <laughs> संदीप जी, आपने अहम सवाल पूछा, लेकिन मैं आपको पहले करेक्शन कर दूं। ईडी के समन को केजरीवाल जी ने इग्नोर नहीं किया है। तीन से चार पन्ने का डिटेल्ड रिस्पांस भेजा है, जैसे उन्होंने पिछले दो ईडी के समन्स पे भेजा था, और साफ-साफ सवाल पूछे हैं कि देखिए ईडी भी देश के संविधान से उठकर किसी को ऐसे ही समन्स नहीं भेज सकती है।
हम्म।
कुछ-कुछ अगर सवाल हैं अरविंद केजरीवाल जी के तो उसके जवाब ईडी नहीं दे रही है। सिंपल सवाल पूछ रही है कि आप किस हैसियत से हमें आ, समन कर रहे हैं, विटनेस के तौर पे या अक्यूज के तौर पे, क्या आप हमें आम आदमी पार्टी के कन्वीनर के तौर पे बुला रहे हैं या चीफ मिनिस्टर के तौर पे।
सीटों के बंटवारे से भी जुड़ा है क्या ये?
अगर ईडी में इतनी ट्रांसपेरेंसी है, बिल्कुल जुड़ा हुआ है।
मतलब नहीं मानेंगे तो जेल जाएंगे, मान जाएंगे तो जेल जाने की जरूरत नहीं।
ये टाइमिंग देखिए संदीप जी, दो सालों से, दो साल नहीं नहीं बात वो नहीं है संदीप जी, दो साल से जिस केस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, हजार से ज्यादा रेड हो चुकी है, तो मुझे ये बताइए कि ईडी को दो साल के बाद जब दो महीने में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, तब अरविंद केजरीवाल की याद क्यों आई? इससे पहले याद क्यों नहीं आई?
चलिए, इस पर हमने पूरा कार्यक्रम किया था। तीस सेकंड का इंटरवेंशन, उससे ज्यादा नहीं।
सवाल तो पैदा होंगे ना कि जब ईडी समन जारी करता है तो भाजपा को पता चल जाता है।
संगीत, एक सेकंड, संगीत कर रहे हैं इंटरवीन। हाँ
देखिए देखिए अरविंद केजरीवाल ईडी के समन को इसलिए इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि वो जानते हैं कि सच्चाई क्या है। वो चाहते तो जाकर के कोर्ट जा सकते थे, लेकिन उनको पता है कि कोर्ट से यदि नहीं राहत मिलती है तो राजनीतिक तौर पर शहीद होने का मौका खो देंगे। इसलिए वो चाहते हैं कि वो ईडी उनको गिरफ्तार करे, वो गिरफ्तारी ही चाहते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में आप अरविंद केजरीवाल तो कल तक यही कहते थे कि भाई ईडी ईडी बुलाए और समन जारी करे, समन जारी करे और आप नहीं आ पाते हैं, शर्म होने की बात।
हम्म, तीस सेकंड हो गए हैं। हाँ,
ये तो श्रीमती सोनिया गांधी जी के लिए उन्होंने कहा था। आज वही रस्सी का फंदा जो दूसरों के लिए उन्होंने खड़ा किया था उनके गले में आकर के पड़ गई है।
पर इसमें राजनीतिक तलवार की तरह भी इस्तेमाल हो रहा है क्या?
देखिए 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 देखिए,
एक मिनट संगीत, देखिए थोड़ा टाइमलाइन आपको मेंटेन करनी पड़ेगी, रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी।
मैं
अभय दुबे, अब पश्चिम बंगाल पर आते हैं। नहीं, अभी देखिए बहुत सारे पेच हैं जिन पर स्पष्टीकरण चाहिए। पश्चिम बंगाल में अधीर रंजन चौधरी तो आग उगल रहे हैं, हम भीख थोड़ा मांग रहे हैं mamata banerjee से, हम दो सीट तो पहले भी जीत लिए थे। तो ये ये सीधी दरार है या ये कोई वेल थॉट आउट प्लान है?
हाँ संदीप जी, एक दस सेकंड सिर्फ दीजिए, मुझे बहुत जरूरी जवाब देना है। भावना गवली को चार नोटिस दिए थे ईडी ने, शिवसेना की एमपी थी, उसने कहा ईडी के पास नहीं जाऊंगी, भाजपा से मिल जाऊंगी। आज दो साल हो गए, बताए ना प्रधानमंत्री जी क्या हुआ? अजीत पवार का जुलाई 21 में एक प्रेस रिलीज जारी किया था ईडी ने कि सुनेत्रा पवार और अजीत पवार की पैंसठ करोड़ की संपत्ति जब्त करते हैं, 826 करोड़ रुपए के घोटाले में संलिप्तता है।
जब गले मिले मोदी जी से, उसके बाद चार्जशीट में से नाम ड्रॉप कर दिया उन लोगों का।
हम्म।
मैं इस पे जवाब देना चाहूँगा।
ये प्रताप सरनाइक, भावना गवली, यशवंत जाधव या लंबी फेरिस्त है, वो कोई जिक्र नहीं करेंगे।
चलिए अब मुद्दे पर आते हैं। ये मैंने कल पूरा कार्यक्रम किया है।
बात रही वेस्ट बंगाल की, जी
हाँ हाँ पश्चिम बंगाल पर आते हैं। एक मिनट संगीत, ऐसे नहीं चलेगा।
वेस्ट बंगाल, वे, देखिए पश्चिम, पश्चिम बंगाल में हम हर संभव प्रयास करेंगे कि गठबंधन हो इंडिया के दलों का, और अगर वहां नहीं भी समझौता होता है तो मैंने कहा था कि अलग लड़ेंगे तो भी
हम्म। ये गठबंधन की भाषा है, फिर से फिर से दोहरा रहा हूं, ये गठबंधन की भाषा है। ममता जी से कौन सीट मांग रहा है, कौन भीख मांगने गया है? हम अपने दम पर चुनाव लड़ सकते हैं।
मैं देखिए राजा बरार जी ने पंजाब में बयान दिया, आप, आपने वेस्ट बंगाल में बयान दिया, तो जो स्थानीय नेतृत्व है वो वहां पर आपको ये दिखाई देगा प्रतिस्पर्धा, लेकिन एक समन्वय अच्छा स्थापित करने के लिए हम सब प्रयास कर रहे हैं। हमारी कमेटी की रिपोर्ट सबमिट हो गई, निर्णय तो वही होगा जो सामूहिकता से सब लोग मिलकर लेंगे।
लोकसभा में आपके नेता हैं अधीर रंजन चौधरी।
हम चुनाव हारने के लिए नहीं लड़ रहे हैं। गठबंधन, गठ अधीर रंजन जी का की वॉइस है, मैं इनकार नहीं कर रहा हूं, लेकिन हम इंडिया के गठबंधन दल चुनाव जीतने के लिए तालमेल बना रहे हैं, चुनाव हारने के लिए कतई नहीं। जहां जो ताकतवर है, राहुल गांधी जी ने कहा था, जहां जो मजबूत है वो दृढ़ता से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, इस सत, अहंकारी सत्ता के खिलाफ लड़े, तो उसी को आधार बनाकर हम समझौता करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि यही, आ, ममता जी भी बड़ा हृदय दिखाएगी, कांग्रेस पार्टी भी बड़ा हृदय करके बात करेगी।
तौसीफ खान, जब कांग्रेस दो से चार सीटें ही मांग रही है तो इतनी तलखी क्यों तृणमूल कांग्रेस में और इंडियन नेशनल कांग्रेस में बंग, पश्चिम बंगाल को लेकर?
इसमें मुझे कोई संदेह नहीं किसी भी प्रांत में, चाहे वो
देखिए संदीप जी, 2019 के चुनाव में साढ़े बयालीस सीट पे कांग्रेस ने चुनाव लड़ा था और उसका नतीजा ये हुआ कि वो सिर्फ दो सीट जीत पाए और उनका जो वोट परसेंटेज है वो लगभग पाँच, पाँच परसेंट के आसपास था, सीपीएम से भी कम।
पांच दशमलव छह सात फीसदी।
तो आपने सुना है कि आपने सही कहा कि जी 5.67% लगभग उनका सीट शेयरिंग था। देखिए, बंगाल में कांग्रेस के एक बड़े नेता हैं अधीर रंजन चौधरी जी, और वो लगातार मुर्शिदाबाद से एमपी बने रहे हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन है। उनकी एक राज, राजनीतिक समझबूझ है, उसका कोई इनकार नहीं है। लेकिन जयराम रमेश जो कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा है कि सीट शेयरिंग पे हम खुले मन से और बंद मुंह से सीट शेयरिंग की बात करेंगे।
बंद मुंह कहां है?
तो उनका इशारा अपने पार्टी के तरफ है, अपने पार्टी के लीडर के तरफ है। जहां तक जहां तक जी हाँ, उनका स्टेटमेंट है, आपने मीडिया में रिपोर्ट है, आप चेक कर सकते हैं। आपने सही कहा कि हाँ बंद मुंह नहीं है। अब दूसरी तरफ है कि mamata banerjee की जो राजनीतिक समझबूझ है देश में, आज उनकी जो पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है, ज़मीन में उतर के राजनीति करना और चुनाव जीतना, वो उस पर कोई संदेह किसी का नहीं है। अगर आप उनकी, उनको कंपेयर करें तो अधीर जी से काफ़ी ज़्यादा समझबूझ उनको है बंगाल के अंदर में कि चुनाव कैसे जीतना है, और आंकड़ा ये बताता है, 2021 का चुनाव बताता है, 2023 का चुनाव
नहीं, इसमें क्या एक अंदेशा ये भी है तृणमूल खेमे में कि congress और वाम खेमे को साथ ले लिया, वाम वाले भी कहीं राम राम करते हुए बीजेपी की तरफ ना चले जाएं, तृणमूल से नाराज जो congress को वोट दे सकते थे वो भी बीजेपी को वोट दे दें।
नहीं। देखिए, लेफ्ट तो ये तो अलायंस जो है INDIA alliance, इसमें तो लेफ्ट भी है पार्टनर, और ये तो देश भर का अलायंस है, सिर्फ बंगाल का है नहीं।
तो बंगाल में तीनों साथ लड़ेंगे।
तो लेफ्ट के नेता जाहिर सी बात है, जबकि आज देश, आज जो ये, ये जो गठबंधन बना है, ये तो देश को बचाने के लिए गठबंधन बना है।
हम्म।
ये INDIA alliance ही इसलिए बना है कि बीजेपी जिस रास्ते में देश को लेकर जा रही है वहां से देश को बचा कर लाया जाए।
नहीं, देश बचाने के साथ साथ अपनी राजनीतिक जमीन भी बचानी है, सबकी अपनी अस्तित्व की लड़ाई भी है, अपना राज्य भी बचाना है।
संदीप,
नहीं, आपने सही बोला, अपना राज्य तो तभी बचेगा, अपना अस्तित्व तो तभी बचेगा जब ये देश बचेगा। अरे यहाँ तो congress बीजेपी के नेता कहते हैं कि और चुनाव करने की जरूरत ही नहीं है।
हाँ, तो देश पहले की अपना अस्तित्व पहले, ये सवाल भी तो है ना।
एक दफा, अब तीसरी दफा बीजेपी के बीजेपी
पंकज शर्मा, एक सेकंड तौसीफ भाई, पंकज शर्मा, ये दरार है, ये दरार हकीकत है, फसाना है, या राजनीतिक विश्लेषक, राजनीतिक जानकार अभी मुलम्मा उठा रहे हैं, असल तस्वीर अभी आनी बाकी है?
हकीकत है।
भी है, जब थोड़ी बहुत हकीकत कहीं होती है तो उसको फसाना बनाने की दिलचस्पी रखने वाले भी बहुत लोग होते हैं, तो ये भी एक बात है। अब देखिए, ये जो इंडिया समूह के राजनीतिक दल हैं, इनमें आपस में अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग इनके स्टेक्स हैं, तो ये होना बड़ा स्वाभाविक है। लेकिन अब आप बताइए कि अगर अखिलेश यादव ये कहें कि मैं बाकी जगह तो उत्तर प्रदेश के बाहर अटखेलियां करने को तैयार हूं, लेकिन अपने यहाँ मैं congress को जगह नहीं दूंगा। mamata banerjee सोचें कि मैं बंगाल के बाहर तो सब जगह तालमेल करने को तैयार हूं, जहां तृणमूल congress का ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन मैं बंगाल में जो अपना आंगन है वो congress के लिए टेढ़ा ही रखूंगी। तो फिर अधीर रंजन चौधरी क्या कहेंगे? और अरे पिछली बार अगर congress दो सीटें जीती थी पश्चिम बंगाल में, तो कोई जरूरी तो नहीं है कि इस बार स्थिति ऐसी है कि वो दो ही सीटों पर लड़ सकती है या दो ही सीटें जीत सकती है। अगर पिछली बार पांच दशमलव छह प्रतिशत वोट था तो क्या जरूरी है कि इस बार भी वो वोट उतना ही रहेगा?
नहीं, ममता कहें कि मैं दो दूंगी, बाकी पे लड़ना अपनी मर्जी है आपकी, लड़िए।
नहीं, देखिए, बाकी पे लड़ना है, अपनी मर्जी है, लड़िए, तो फिर इस तालमेल का और इंडिया समूह का अर्थ ही क्या हुआ?
यस यस
पूरे देश में इसका संदेश क्या जाएगा? एक बात और है कि
तो यही सबसे बड़ी अभी परेशानी आने वाली है। यही संदेश तो अगर आम आदमी पार्टी के साथ दिल्ली में आप गठबंधन कर लो और पंजाब में ना करो, संदेश तो तब भी ये जाएगा, या वो स्मार्ट पॉलिटिकल मूव होगी।
नहीं नहीं, कोई स्मार्ट पॉलिटिकल मूव नहीं होगी, बिल्कुल यही संदेश जाएगा। और ऐसा संदेश अगर जाएगा तो इससे तो बहुत नुकसान होगा। वैसे ही बहुत देर हो गई है। 23 जून को पटना में 16 विपक्षी दल मिले थे, तब ये तय हो गया था कि इकट्ठे चुनाव लड़ेंगे। तो फिर छह महीने सब कहाँ ऊँग रहे थे? 18 जुलाई को बेंगलोर में तो इंडिया समूह के गठन का बाकायदा ऐलान हो गया था, इंडिया समूह नाम रख दिया गया था, तो उसके बाद पाँच महीने
तो केरला में अगर कांग्रेस और वाम खेमा साथ मिलकर लड़ेंगे तो बीजेपी के लिए रास्ता खोलेंगे, अभी तक वो द्वार खुले नहीं है। अलग अलग लड़ेंगे तो 20 की 20 आपस में बांटेंगे।
हाँ, तो साथ तालमेल करके लड़ेंगे तो ही, वरना भारतीय जनता पार्टी को चाहिए से काम नहीं ले तो नहीं होगा। बहुत देर वैसे ही हो चुकी है। मैं फिर कह रहा हूं आपसे कि अब अगर इन्होंने और ज्यादा देर की तो देश में इससे ये संदेश जाएगा कि विपक्ष का तालमेल आपस में ठीक से नहीं हो पा रहा है।
तो तालमेल ठीक से नहीं हो पा रहा है, ये तो सवाल जस का तस बना हुआ है।
नीतियों, मुद्दों,
तालमेल अगर हो रहा होता, एक न्यूनतम साझा कार्यक्रम तो आ गया होता, किन मुद्दों पर साथ लड़ोगे। आज अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस के mallikarjun kharge माइक्रो मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि एससी एसटी ओबीसी पर खास ध्यान देना होगा, ये तो इंडिया की तरफ से आना चाहिए ना।
बिल्कुल इंडिया समूह की तरफ से आना चाहिए। अब ये अलग अलग सुरों में सब अपनी अपनी बात कहें, उसका वक्त है ही नहीं। मुझे ये लगता है कि कांग्रेस में एक धड़े को ये लग रहा है कि इंडिया समूह के राजनीतिक दल अंततः एक हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, इसलिए कांग्रेस को अपनी अकेले भी तैयारी चुनाव लड़ने की रखनी चाहिए। लेकिन मेरा मानना,
फिर तो हो लिया गठबंधन। अगर भरोसा एतबार इतना कम है एक दूसरे पर तो कैसे लगेगी नैया पार?
वही मैं संदीप जी कह रहा हूं कि मुझे लगता है कि एक धड़े को ये लग रहा है, लेकिन ये सोच परिपक्व नहीं है। कोशिश ये होनी चाहिए कि तालमेल किसी भी हालत में हो और ये सोच न रखी जाए कि हम अलग से। अब जब कांग्रेस ने अपना
तो इसको तालमेल को कितना टालेंगे? और आज तो बहुत सारी बातें पंकज शर्मा ने वो कह दी जो आपकी बांचें खिल रही होंगी संगीत रागी।
नहीं, मेरी बातें नहीं खिल रहे हैं।
<laughs>
देखिए संदीप, मैं ये जानता हूँ, ये अच्छी तरीके से जानता हूँ कि कौन पूरा जो इंडिया गठबंधन है एक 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 सधा हुआ समूह नहीं है।
हम्म,
इसके अंदर अपने फैक्शंस हैं।
हम्म,
mamata banerjee, अरविंद केजरीवाल का एक अलग फैक्शन है, अंदर के भी कांग्रेस पार्टी में पंकज शर्मा बिल्कुल सही कह रहे हैं। कांग्रेस पार्टी को इस बात का डर है कि हम क्षेत्रीय दलों के साथ यदि हम सीटों का समझौता करते हैं तो ये नौबत जिस प्रकार के वो कंसेशन देने के लिए तैयार हैं, हम 191 से ज्यादा सीट वो देने के लिए नहीं,
सीटों का तालमेल तो छोड़िए, न्यूनतम साझा कार्यक्रम भी अभी साथ जारी नहीं हो रहा है।
न्यूनतम, और जबकि दो महीना बचे हैं, नोटिफिकेशन 10,
आपको एससी, एसटी, ओबीसी और मुसलमानों अल्पसंख्यकों पर ध्यान देना है, ये बात तो nitish kumar कह रहे हैं, अखिलेश कह रहे हैं, nitish kumar कह रहे हैं, मेरी जातिगत जनगणना का ही प्रचार प्रसार नहीं कर रही Congress.
देखिए drawing drawing board drawing Drawing board पर mallikarjun kharge कह दें या अधीर रंजन चौधरी कह दें या nitish kumar कह दें, ये बड़ा अच्छा लगता है। यदि दरार नहीं होता तो nitish kumar एक तरफा सीटों का ऐलान नहीं करते, ध्यान रखिएगा।
हम्म, हम्म।
एक तरफा उन्होंने अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में जहां jdu की कोई बहुत बड़ी हैसियत नहीं है, कोई बहुत बड़ा मास बेस नहीं है, उत्तर आपको मैं बता दूं, अखिले अखिल अखिले अखिल अखिलेश यादव मध्य प्रदेश में लड़ने के लिए पीठ थपथपा चुके हैं अपने लोगों को कि हम 10 सीटों से कम नहीं लड़ने जा रहे हैं वहां पे।
अगला सवाल अभी मैं वही, हाँ, और दूसरे नंबर पर congress आई थी और वहीं से भारत जोड़ो यात्रा भी निकलेगी, ये न्याय यात्रा।
ऐसी स्थिति में कांग्रेस पार्टी यदि ये कह रही है कि ये देखिए स्ट्रेटजी भी है, कुछ भी, सवाल सीधा है कि आप ये मत बोलिए कि हम देश के देश बचाने के लिए लड़ रहे हैं, आप ये कहिए कि आप अपनी राजनीतिक वजूद बचाने के लिए लड़ रहे हैं।
तो राजनीति में तो पहले राजनीतिक वजूद पर ही राजनीति होती है, बाकी कितनी दार्शनिक बातें करते रहिए। पर अभय दुबे, अब ये सीटों के तालमेल में अरुणाचल में jdu ने एकतरफा घोषणा कर दी अपने उम्मीदवार की, दूसरे नंबर पर आपका उम्मीदवार आया था और बिहार में तीन सीटों पर उम्मीदवार घोषणा कर दी, तय नहीं किए हैं कि यही लड़ेंगे। अब इस तालमेल को क्या नाम देंगे आप?
संदीप, sandeep chaudhary, Sandeep Chaudhary जी, सबसे प्रसन्नता INDIA के दलों के गठबंधन की और सफलता मैं इस बात से मानता हूं कि संगीत रागी जी सारी संभावनाएं भारतीय जनता पार्टी के लिए इस बात में तलाश रहे हैं कि INDIA के गठबंधन दलों का अच्छा तालमेल नहीं हो, तो ये इंडिया गठबंधन के लिए एक अच्छी खबर है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
दूसरा, एक कॉन्टेक्स्ट मैं आपका ठीक कर, एक मिनट, मैं आपके बीच में नहीं बोला था संदीप जी, एक मैं कॉन्टेक्स्ट ठीक कर दूं।
हम्म।
जो बार-बार आप, अ, खड़गे साहब के बयान का कह रहे हैं S C, S T, OBC minority का, वो उसका कॉन्टेक्स्ट सिर्फ ये था कि बड़ी संख्या में इन लोगों के वोट हटा दिए जाते हैं वोटर लिस्ट में से, तो उन्होंने अपने प्रांतीय अध्यक्षों को और लीडर ऑफ अपोजिशंस को कहा है कि इस बात पर गंभीरता से काम करिएगा, भारतीय जनता पार्टी इन लोगों के वोट बड़ी संख्या में नहीं, नहीं, आप सुनिए अब एक मिनट संदीप जी, एक मिनट, तो नहीं, सं-, संदीप जी, मीटिंग थी हमारे प्रांतों के अध्यक्षों की और लीडर ऑफ अपोजिशन की।
तो ये INDIA की तरफ से आ जाता बयान, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आपने, पूरा कॉन्टेक्स्ट दे दिया, पर ये INDIA की तरफ से आना चाहिए था ना। हाँ,
हमारा भी संगठनात्मक ढांचा है, अंदर इंडिया गठबंधन दलों में तो ये चर्चा होती ही होती है, लेकिन हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम अपनी पार्टी के अंदर इस पर बात करें। एक बात। दूसरी बात, आप बिल्कुल पूरे आत्मविश्वास के साथ कह रहा हूं, जितने प्रांतों की आपने बात की सब जगह अच्छा तालमेल होगा। जो आंतरिक हमारी तैयारी है मैं उसका, उसकी चर्चा आपके सामने नहीं कर सकता, लेकिन बहुत भारतीय जनता पार्टी के लिए चौंकाने वाली सीट शेयरिंग होगी जिसकी बहुत अच्छी आंतरिक तैयारी है।
कब तक आ जाएगा खाका?
जरूरी नहीं कि टेलीविजन की डिबेट में रोज वो चर्चा हो, वो, वो मैंने कहा,
फाइनल फाइनल सीट शेयरिंग फॉर्मूला कब हो जाएगा सार्वजनिक?
देखिए आज से पहले आप इस बात पर चर्चा करते थे कि अभी तो सीट शेयरिंग की कोई चर्चा भी नहीं है, अभी देखिए इनका कॉमन मिनिमम प्रोग्राम।
अरे भाई तारीख बता रहे हैं क्या? 20 तारीख आपकी तरफ से आई है, 20 तक हो जाएगा ना?
आज हमारी मैनिफेस्टो कमेटी, संदीप जी, हाँ, आज हमारी मैनिफेस्टो कमेटी की भी मीटिंग पहली हो गई है। हम अपना मैनिफेस्टो पर काम करके सारे राजनीतिक दल कर रहे हैं, उसके बाद एक साझा मिनिमम प्रोग्राम हम लोग देंगे। और विश्वास रखिए बहुत अच्छी।
चलिए, साझा मिनिमम प्रो, प्रोग्राम आएगा और उसके बाद सीटों के बंटवारे का फॉर्मूला भी कौन कहां कितनी लड़ेगा सामने आएगा। हकीकत है, फसाना है, अभी हमें मालूम नहीं, दरार का सामने आ जाएगी तस्वीर। और आपका क्या कहना है? हजारों की तादाद में हमारे दर्शक अपनी राय साझा कर रहे हैं। ब्रेक के बाद वो भी दिखाने वाला हूं, बने रहिए।
जिन बातों का पड़ता है आप पर असर, वो बनती है पब्लिक इंटरेस्ट की खबर।
जिस उम्र में बुजुर्ग को घर बैठना चाहिए उस वक्त ये सड़कों पर क्या कर रहे हैं? सवाल है पेंशन आखिर रिलीज क्यों नहीं होती?
आपके हित से जुड़ी हर बड़ी खबर को गहराई से जानें और रहें आगे। देखते रहिए पब्लिक इंटरेस्ट सिर्फ ABP NEWS पर।
जब सियासत के शोर में खबर खोने लगे, जब सूचनाएं कम, हंगामा ज्यादा होने लगे, तब जरूरी है संविधान के पन्ने पलटना, खबर की तह हटाकर आगे निकलना। मगर ये करेगा कौन? इसलिए अब टूटेगा मौन, जिसे मालूम है सियासत की बिसात, जिसने देखी है सत्ता की शह और मात। पक्की खबर, सच्ची बात, एक घंटे सिर्फ आपके साथ। भारत की बात, रोहित सिंह सावल के साथ, सोमवार से शुक्रवार रात आठ बजे सिर्फ ABP NEWS पर।
दादी के हाथों का जादू और खुशबू से महकता घर, माँ की मुस्कुराहट और प्यार से बनाए खाने की सुगंध, मैं सबके साथ हूँ, सबकी जुबान पर हूँ, सबके स्वाद में हूँ। एमडीएच गरम मसाला, असली मसालों से भरा हूँ मैं।
एमडीएच गरम मसाला, क्योंकि हर रिश्ता है स्वाद से जुड़ा।
Amba Flexion TMT, made with enhanced refined process.
Experience the next level of steel.
मिलिए सिनेमा कुमार से, जो टाइल एड्स के लिए सेलिब्रिटीज ट्रेन कर रहे हैं। पैसे दो तो ये कुछ भी करेंगे। और ये है Orient Bell website with no added celebrities. यहां मिले हजारों डिजाइन्स का सही प्राइस और वेबसाइट पे दिखाए अपने घर में उसका look. Orient Bell tiles, 100% tiles, 0% celebs.
Life में एक गोल होना चाहिए। गोल एक्चुअली दो भी हो सकते हैं।
I'm a G, loves Big G.
एक और Volkswagen Taigun, एक नए एडवेंचर की तलाश में, एक नई धुन गुनगुनाते हुए, सभी की सेफ्टी का ध्यान रखते हुए। ऑ, क्योंकि टाइगून के साथ हर ड्राइव सिर्फ एक ड्राइव नहीं, एक अनोखा अनुभव है।
Volkswagen.
मेरा शो सास बहू और साजिश आप अपने स्मार्ट टीवीज और मोबाइल फोन्स पर भी लाइव देख सकते हैं। जी हाँ, डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप।
गुजरात के मेहसाणा जिले का मोढेरा और सौर ऊर्जा के जरिए अपनी पूरी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने वाला भारत का पहला गांव बन गया है। अधिकारियों का कहना है कि ये कामयाबी गांव में आवासीय और सरकारी भवनों पर 1300 से ज्यादा रूफटॉप सोलर सिस्टम लगाने से संभव हो पाई। इसमें से हर सिस्टम की क्षमता एक किलोवाट है। बीएसएस यानी बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के साथ जुड़े इन सोलर सिस्टमों ने गांव को नेट रिन्यूएबल एनर्जी जनरेटर में बदल दिया है।
जब सोलर प्लांट लगा नहीं था तब हमारे घर हजार से पंद्रह सौ रुपया बिल આવતું હતું।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी की नई सोच की वजह से आज हमारा मोढेरा गांव ये देश का प्रथम गांव है ऐसा जो पूरा गांव सोलराइजेशन प्रोजेक्ट अंतर्गत अभी चलता है।
अस्सी दशमलव छह छह करोड़ रुपए के लागत वाले सूर्य ग्राम प्रोजेक्ट के तहत गुजरात सरकार ने मोढेरा में लगभग 1700 घरों में से 1350 में रूफटॉप फोटोवोल्टिक सिस्टम लगाए हैं। सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड से जुड़े सौर पैनलों ने अधिकांश घरों के लिए बिजली खर्च को 40 से 100 प्रतिशत तक कर दिया है।
दिन में जैसे जनरेशन चालू होगा तो उस टाइम पे जितना यूनिट जनरेट होगा वहाँ से कुछ यूनिट्स हम बैटरी एनर्जी स्टोरेज में सेव करेंगे, तो उसमें सेव करके नाइट में फिर हम उसको एक्सपोर्ट करेंगे गांव में। इसलिए यहाँ के प्लांट को बोला जाता है twenty four into seven solar village.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गाँव की उपलब्धि को स्वीकार करते हुए अक्टूबर 2022 में मोढेरा का दौरा किया और इसे भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गाँव घोषित किया। अधिकारियों के मुताबिक मोढेरा अब रोजाना 6,332 किलोवाट घंटे बिजली का उत्पादन करता है, जो 6000 किलोवाट घंटे की दैनिक खपत को पार कर गया है। गाँव ग्रिड को अपनी अतिरिक्त ग्रीन एनर्जी की सप्लाई करता है, साथ ही वो सौर ऊर्जा के साथ प्रतिष्ठित सूर्य मंदिर को रोशन करता है। ये बदलाव मोढेरा को टिकाऊ जीवन का वैश्विक प्रतीक बनाता है, जो न सिर्फ भारत बल्कि बड़े पैमाने पर दुनिया को प्रेरित करता है।
तो इंडिया गठबंधन में दरार हकीकत है या फसाना है, यानी कि कोई राजनीतिक रणनीति भी चल रही है? हमारे दर्शक अच्छी खासी तादाद में अपनी राय भेज रहे हैं। राम सेवक हैं किरार मध्य प्रदेश के, वो कहते हैं इंडिया को अगर बीजेपी से लड़ना है तो सभी को कुर्बानी देनी पड़ेगी। वो एनडीए शब्द इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, ये भी दिलचस्प है। आज बस इतना ही, नमस्कार।
जिन बातों का पड़ता है आप पर असर, वो बनती है पब्लिक इंटरेस्ट की खबर।
जिस उम्र में बुजुर्ग को घर बैठना चाहिए उस वक्त ये सड़कों पर क्या कर रहे हैं? सवाल है पेंशन आखिर रिलीज क्यों नहीं होती?
आपके हित से जुड़ी हर बड़ी खबर को गहराई से जाने और रहें आगे। देखते रहिए पब्लिक इंटरेस्ट सिर्फ ABP NEWS पर।
जब सियासत के शोर में खबर खोने लगे, जब सूचनाएँ कम, हंगामा ज्यादा होने लगे, तब जरूरी है संविधान के पन्ने पलटना, खबर की तह हटाकर आगे निकलना। मगर ये करेगा कौन? इसलिए अब टूटेगा मौन, जिसे मालूम है सियासत की बिसात, जिसने देखी है सत्ता की शह और मात। पक्की खबर, सच्ची बात, एक घंटे सिर्फ आपके साथ। भारत की बात रोहित सिंह सावल के साथ, सोमवार से शुक्रवार रात आठ बजे सिर्फ ABP NEWS पर।
एमडीएच की देगी मिर्च,
देगी मिर्च का तड़का, अंग अंग फड़का।
एमडीएच की देगी मिर्च।
आपका हर सवाल सीधा होता है, इसीलिए पूछने वाला भी वही हो जो सवाल करे बिल्कुल सीधा।
क्या आने वाले दिनों में अखिल भारतीय स्तर पर भी यही रेवड़ियों का खेल करना अब दोनों ही पक्ष, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष की मजबूरी भी हो जाएगा क्या?
मुद्दे उठाए वो जो हो सिर्फ आपके सरोकार से जुड़े। संदीप चौधरी आपके सवालों को रखे आगे। देखिए सीधा सवाल रोज शाम सात बजे ABP NEWS पर।
खबरों का नया सवेरा, हर सवाल कसौटी पर खरा, विदाउट प्रोपेगेंडा। ABP NEWS तय करता है खबरों में आगे का एजेंडा। सुबह 10 बजे सिर्फ ABP NEWS पर।
मेरा शो खबर फिल्मी है, अब आप अपने मोबाइल फोन्स और स्मार्ट टीवीज पर भी लाइव देख सकते हैं। डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप।
लोगों में पढ़ने की आदत डालने के लिए कोलकाता में एक अनूठी पहल की गई है। उत्तरोर अड्डा क्लब उत्तरी कोलकाता के देशबंधु पार्क में सड़क पर एक ओपन एयर लाइब्रेरी चलाता है। सितंबर 2022 में शुरू की गई ये लाइब्रेरी शहर भर के पुस्तक प्रेमियों की तरफ से दान की गई किताबों और मैगजीन से भरी हुई है।
किताब अभी जिंदा है, किताब सबका मन में है, किताब लेके ही सबको सब कुछ हुआ है, किताब में पहन के ही सब बड़ा हुआ है। लेकिन अभी किताब किसी का हाथ में उठता नहीं, किसी का बैग में जाता नहीं। बच्चे लोग से बूढ़ा लोग तक सभी मोबाइल में ही एक्सेस करता है। तो इस, इसलिए वो किताब अभी जिंदा है, इसको फिर हम लोगों को सामने उपस्थापना के लिए ही ये, अ, स्ट्रीट के ऊपर लाइब्रेरी हुआ है कि किसी को वार्ता देने से अच्छा होगा कि किताब अभी जिंदा है।
शाह का कहना है कि इस ओपन एयर लाइब्रेरी के लिए जगह बहुत सोच समझकर चुनी गई थी। ये लाइब्रेरी एक पार्क के करीब है जहां रोज सुबह बड़ी तादाद में लोग सैर करने आते हैं।
कलकत्ता में बहुत सारे ला-, लाइब्रेरी है, अभी सौ साल के भी पुराना भी लाइब्रेरी है, लेकिन अभी वो चलता नहीं, कोई जाता नहीं, कोई एक्सेस नहीं करता वही। तो यही सोच के किया है कि अभी, अ, किताब जिंदा है, इसलिए हम लोग देशबंधु पार्क के ठीक बहुत लोग आते हैं सारे मॉर्निंग वॉक करने के लिए, बड़े ब-, बच्चे लोग, बूढ़े लोग, सभी लोग आते हैं। उसके पास भी चाय, चाय का दुकान है, इसमें कोई कोई, अ, अ, अड्डा भी मारता है यहाँ पर।
ओपन एयर लाइब्रेरी में बच्चों और बड़ों दोनों के लिए फिक्शन के साथ-साथ नॉन फिक्शन किताबें, कॉमिक्स और धार्मिक पुस्तकें भी हैं। लाइब्रेरी में एक डेस्क और कुछ कुर्सियां रखी गई हैं जहां लोग आकर न सिर्फ किताबें पढ़ सकते हैं बल्कि उनके विषयों पर चर्चा भी कर सकते हैं।
जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर में बुधवार को न्यूनतम तापमान शून्य से कई डिग्री नीचे दर्ज किया गया। शुष्क मौसम और कड़ाके की ठंड की वजह से शिकारा के मालिकों को जम चुकी डल झील में टूरिस्टों को ले जाने में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है।
जो पनीर।
सुबह जैसे मानो हमको कस्टमर टाइम देता है, मानो सवेरे आठ बजे, हम एक बजे भी नहीं पहुंच पाते हैं। वजह क्या है इसका? लेक जमा हो रहता है, हमको पहले बर्फ़ तोड़ना पड़ता है, उसके बाद हमको स्टैंड पे पहुंचना पड़ता है। शिकारे में भी प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए हम लेट निकलना पड़ता है। तो सर्दी ज़्यादा होती है, शिकारा नहीं चल पाता है क्योंकि लेक पूरा जमा हुआ रहता है।
ABP NEWS आपको रखे आगे।
और अब देखिए देश के प्रमुख शहरों में कल कैसा रहेगा मौसम का हाल।
Weather report presented by Birla TMT Steel, अपने देश सा मजबूत।
जिन बातों का पड़ता है आप पर असर, वो बनती है पब्लिक इंटरेस्ट की खबर।
जिस उम्र में बुजुर्ग को घर बैठना चाहिए उस वक्त ये सड़कों पर क्या कर रहे हैं? सवाल है पेंशन आखिर रिलीज क्यों नहीं होती?
आपके हित से जुड़ी हर बड़ी खबर को गहराई से जाने और रहें आगे। देखते रहिए पब्लिक इंटरेस्ट सिर्फ ABP NEWS पर।
जब सियासत के शोर में खबर खोने लगे, जब सूचनाएं कम, हंगामा ज्यादा होने लगे, तब जरूरी है संविधान के पन्ने पलटना, खबर की तह हटाकर आगे निकलना। मगर ये करेगा कौन? इसलिए अब टूटेगा मौन, जिसे मालूम है सियासत की बिसात, जिसने देखी है सत्ता की शह और मात। पक्की खबर, सच्ची बात, एक घंटे सिर्फ आपके साथ। भारत की बात, रोहित सिंह सावल के साथ, सोमवार से शुक्रवार रात आठ बजे सिर्फ ABP NEWS पर।
पाव भाजी।
हम्म, पाव भाजी को फेवरेट बनाता है एमडीएच पाव भाजी मसाला।
टेस्टी पाव भाजी की यही पहचान, एमडीएच पाव भाजी मसाला। इसके बिना पाव भाजी कहाँ बनती है?
एमडीएच पाव भाजी मसाला, एमडीएच बनाए पाव भाजी लाजवाब।
असली मसाले सच सच MDH MDH.
How far we take an idea is a question of willpower.
आपका हर सवाल सीधा होता है, इसीलिए पूछने वाला भी वही हो जो सवाल करे बिल्कुल सीधा।
क्या आने वाले दिनों में अखिल भारतीय स्तर पर भी यही रेवड़ियों का खेल करना अब दोनों ही पक्ष, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष की मजबूरी भी हो जाएगा क्या?
मुद्दे उठाए वो जो हो सिर्फ आपके सरोकार से जुड़े। संदीप चौधरी आपके सवालों को रखे आगे। देखिए सीधा सवाल रोज शाम सात बजे ABP NEWS पर।
खबरों का नया सवेरा, हर सवाल कसौटी पर खरा, विदाउट प्रोपेगेंडा। ABP NEWS तय करता है खबरों में आगे का एजेंडा। सुबह 10 बजे सिर्फ ABP NEWS पर।